एपिसोड के स्टार्ट में हमें जैन वाल्टरस को दिखाया जाता है जिसकी बाद जॉस के साथ हो रही होती है और इसके बाद वो लोग कुछ डेट में जाते हैं जहां पर उनकी केमिस्ट्री काफी अची बन गई होती है इसकी वज़े से उनके बीच में गुलु गुलु होता है और इसके बाद हमें देखने के लिए मिलता है कि जॉस अब अपनी जैन वाल्टरस के साथ नहीं होता है इसलिए जैन जॉस को मैसेज करकर उसका हालचाल पूसती है पर जॉस की तरफ से उसे कोई भी मैसेज का रिप्लाइन नहीं मिलता इसके बाद जब जैनिफर अपने आफिस में होती है तो निकी उसे बताती है कि उसे फीमिल लॉयर अफ दै येर के लिए चुना गया है पर वहीं जब उसे समझ में आता है कि जैन परिशान है तो वो उससे इसका रीजन पूछती है तो उसे अपनी जैनिफर सारी बाते बता देती है जिसके बाद जैनिफर सोते जाकते काम करते हुए सिर्फ जौस के मैसेज का रिपलाई का वेट कर रही होती है पर ऐसा नहीं होने की वज़े से वो काफी जादा उदास हो गई होती है इसे बीच उसे फोन आता है जग का जो की होता है बिलॉंस्की का परोल ओफिसर और वो जैन को बताता है कि उसे बिलॉंज की के security system खराब होने के signal मिल रहे हैं जिसके वज़े से उसे लगता है कि साइद वो abomination में transform हो गया है जिस परिशानी को देखते साथ ही जैनिफर बिलॉंज की से मिलने जाती है और साथ ही साथ parole officer जग भी वहाँ पे पहुँच गया होता है जहाँ पर वो लोग security system चेक कर रहे होते हैं तो बिलॉंज की बताता है कि घर का काम करते हुए उसे काफी जादा electric shock लग गया जिसके वज़े से ही ये system खराब हो गया है जहाँ पर सारी situation को सहीं देखते हुए वो लोग वापस जाने लग गये होते हैं इसी बीच दो वीर्ड से बंदे आकर जैनिफर के कार पर ही लड़ रहे होते हैं और जिससे उसकी कार खराब हो गई होती है इसलिए वो शीहल्ग में ट्रांस्वर्म होकर उनकी पिटाई करने लग गई होती है तो वो लोग शीहल्ग से माफी मांग कर अपने दुवारा किया हो नुपसान की भरपाई करने की बात करते हैं जिसमें टाइम लगने वाला होता है इसलिए जैनिफर ब्लॉंस्की के साथ मिलकर गार्डन में सिगनल धून रही होती है वहीं पर ब्लॉंस्की जैनिफर से कहता है कि क्यों न वो उसके स्प्रिच्वल ग्रूप में जाए और थोड़ी से उनकी बातों को सुने जिस पर जैनिफर कहती है कि उसे बस यहाँ पर वाइफाई चाहिए क्योंकि यहाँ पर सिगनल नहीं मिल रहा होता जिस पर ब्लॉंस्की बताता है कि जब वो दुनिया से कटिंगे तब तो अपने आपको ही ढूंट पाएंगे इसके चलते ही जैनिफर गार्डन में घूंटे हुए सिगनल ढूंट रही होती है पर जैसे ही वो एक जोपड़ी में पोहसती है तो उसे सिगनल मिल गया होता है पर वहीं पर ब्लॉंस्की और उसके सारे चेले मौजूद होते हैं वहीं हमें रूम में काफी इंडियन रेफरेंस देखने के लिए मिलते हैं जैसे की लचमी जी और गड़ी जी की तस्वीर साथी साथ अबॉमिनीशन के नाम के साथ नमस्ते मिलाकर उसे बना दिया जाता है अब वो मस्ते ही साथ ही बलॉम्स की जैनिफर को अपना गुरूप जॉइन करने के लिए कहता है पर जैनिफर अपने फोन में लगी होती है पर वहीं जब वो लुग बाते कर रहे होते हैं तो जैनिफर को उनकी काफी इंट्रेस्टिंग लग रही होती है पर इसी बीच बलॉम्स की गुरूप का चटवो बंदा वहाँ पर आ गया होता है जिसे देखते साथ ही जैनिफर फोर्थ वाल ब्रिक करकर हमें बताती है कि ये बंदा रैकिंग क्रू का मेंबर है जिसने उसके उपर अटेक किया था इसलिए शीहलक इस बार उस बंदे के उपर ही अडेक कर देती है जिसे इसको दिखकर बलॉम्स की कहता है कि यहाँ पर मैटर को लड़ कर नहीं बलकि बातों के थूरू सॉल्फ किया जाता है जिसके बाद वो लोग बैटकर बाते करते हैं जहाँ पर वो बंदा शीहलक से माफी मांगता है अपनी हरकतों के लिए क्योंकि वो ताकत कने से पर अंधा होकर ही ऐसे कदम उठाया था इसके बाद वहाँ के सारे बंदे मिलकर शीहल से पूछते हैं कि उसके अंधर कोई परिशानी चल रही है क्या क्योंकि वो सिर्फ लोगों को उठाकर फेकरी होती है जिस पर जैनिफर बताती है कि इस दुनिया में सारे लोग जो कि सिर्फ शीहल को पसंद करते हैं उन भीर में से एक लौता जोस ही ऐसा था जो कि ऑरिजिनल जैनिफर को पसंद करते आ रहा था जहां पर वो लोग काफी डेट में गए और उनके बीच में काफी कुछ हुआ पर इसके बाद जोस अचानक से गायब हो गया और ना ही वो अब उसके किसी भी मैसेज और कॉल का रिप्लाइ कर रहा है जहां पर उसे फाइनली लगने लगा था कि असल मैं कोई जैनिफर को पसंद तो कर रहा है पर जब उसे पता चला कि जैनिफर की अब उसके साथ नहीं है तो यह चीज उसका दिल तोड़ दी इसको सुनते साथ ही वहाँ पर बैठे लोग काफी भड़ खुद को दे और इसके बाद जौस के साथ जिते भी कॉंटेक्ट है उन सब को हटा दे तो जैनिफर बिल्कुल वैसे ही करती है और ऐसा करने के बाद वो काफी ज़्यादा रिलीफ फील कर रही होती है वहीं उन सब की तिछी हेल्प के लिए जैनिफर उन्हें ठैंक्स कहती है और उसके बाद वहाँ से जाने लग गई होती है क्योंकि वहाँ पर टो टो ट्रक आगया होता है जो कि इसकी कार को अठा कर ले जाएगा इसके बाद जैनिफर जब अपने घर जारी होती है तो वह काफी अच्छा मैसूस कर रही होती है पर तभी हमें तीन दिन पहले का स साथ में होते हैं वहीं पर जॉस चैनिफर की फोन की सारी इंफोमिशन कलेक्ट करता है और उसकी फोटो क्लिक करकर एक हलकिंग नाम के बंदे को सेंड कर देता है और बिने किसी पोस्ट क्रेजिस सीन के साथ ही इस एप्रिसोड का यहां पर एंड हो गया होता है यह वीडियो आपको कैसे लगी अपने थोट्स कमें में बताएं और यह वीडियो आपको कहीं से भी पसंद आगई हो तो इस वीडियो पर लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करकर अपना सपोर्ट हमें जरूर दिखाएं सोटा अगली मुक्कालाथ आपसे जल्दी होगी नेक्स्ट वीडियो में तब तकर के लिए टे केर एंड गुड बाई